नमस्कार आप सभी का स्वागत है इंजीनियर राजेसर यूटूब चैनल पर इ-r. राजेसर तो आज हम लोग जानेंगे बर्ग एंड एनर्जी के बारे में इसक्राइं के बर्ग वाटिज बर्ग एक वाटिज एनर्जी तोज अज हम लोग दोстаपिक के बारे में डिसकर्शन करेंगे तो सबसे पहली जो 약간 अब, वाल का पको हका बर्ग क पर रो इसे कहते हैं हिंदी में क्या कहते हैं उनब बार हिक बार को कहते हैं का क्या करनाता है तार इसको क्या करेंगे सरल भासा में समझेंगे डेफिनिशन क्या बनाएंगे कि यदि किसी पिंड पर टेक है या अपर आप स्वाट में मौन दिखना चाहें तो किसी पिंड पर किसी पिंड पर बन लगाया जाता है तत्रा बन की दिशा में बन की कि दिशा में हुए बिस्थापन आपने क्या किया बन लगाया और बन लगाया ने क्या हुआ कि जो बस्तु है वह कुछ न कुछ खिसकी बिस्थापन हुआ बिस्थापन के गुरंधन को कार्ड कहते हैं कार्ड कहते हैं है ठीक है मतलब आपने क्या किया एक बस्तु रखी हुई है और यदि आप उस बस्तु पर बल लगाते हैं और बल भी दिसा में वह बस्तु खिसक जाती है कि विएष्ट प्रि में वहम अब आपने कार्ड के रूप में आजाएगी कैसे माली दिखी यहां परी पिंड रखना होता है हुआ है ठीक है अब हमने क्या यह से फोर्स लगाया धब्ता लगाया फोर्स गया है बल कि आप हिं बलों किसे मेजर करते हैं बल को नीटन से आप पैके आपे बल लगाया तो बल मयरां पर यह बंस्तु क्या हुए यहां पर आ जहीं पोजीशन पर थी और बन लग आने पर यह बी पोजीशन पर पिश्ट ना को दूरी पर खिश की डिस्प्रेस्मेंट हुगा तो तुर्ष पर दरसाएंगे दूरी को एक्स की फ़ों में तो यह आगे आपका एक्स तो क्या होगा कि बन लगाया बन लगाने पर ये बस तो क्या हुई एक पॉजिशन पर थी बी पॉजिशन पर आगी कितनी खिसकी एक्स तो यहां बादन पर दूरी थे बस दोरी को हम लोग कैसे मेजर करते हैं दूरी को माखते हैं मीटर से Out of akavate torsi In a mq partने तो यह और आगे आपका के मीटरव मुर्ल मुदल आपका न्यूतर बन का यह तो आप न्यूतर लोग कि खिली कि कार कितना हुगा तो कार को ज्यार का निविए देखेंगे डबलू हो गया बर्ग बर्ग इसके बात करें कि कार का या बर्ग का यूनिट क्या होगा तो यूनिट क्या है फोर्स हमारा निविटन है और यह आगे आपका दूरी है मीटर तो यह जाएगा निविटन मीटर ओके तो यह हो गया बर्ग ठीक है तो डेखनेशन के लिए क्या कहेंगे कि यदि किसी पिंड पर बन लगाया जाता है और बन लगाने पर बोद बस्तू बर्ग की दसामें विस बिस्थापद होती है तो बल और बिस्थापन के गुणफल को काल कहते हैं जिसका मातर होता है निवाटन मीटर नियूटन क्या है निवाटन का मातर रख और जो बिस्थापद हो गाए कुछ दूरी तो दूरी कॉंडर नापते हैं मीटर से तो इसका जो मातर हुग हो है न्यूटन मीटर तो यह है कि कार क्या है कि बन की दिसाम में बिस्थापन होना चाहिए तो अब यहां पर बात यह बन के बन जाती है कि माली जी यह दि कोई कुली है इस टेशन पर सामान लेकर पचास के लोगा बजन लेकर ख़ड़ा हुगा है और उसको पसीना आ रहा है तो इसका मतलब यह हुगा कि साइंस की भासानों उसका प्तार हो गया है जीरो क्योंकि ऊंज़ी वह भूस तो यह है बल तो लिए यह है लेकर शंक बल की दिसाम कोई विस्तापल नहीं हो रहा है कि तो यदी हमने ऐक्स की मुट्रिपलाइब्ड़ कि एक से बिस्तापन है तो जीरो को यदी हमने बज से बुड़न पनकी है तो टुटन बैनी होगी हमारी जीरो तो इसका मतलब क्या हुगा कि विश्फापन होना कम पर जली है तो आप समझ गया क्या कर जाता है आप हम जानेंगे हुआ ईदि के रूजा है कि वाइसे कहते हैं और पूजा कितने प्रतालकी होती है क्या तो यह इसको चाहिब आपको कर सकते हैं या पर Dus ja कृमिर में सब्सक्रांप आए रहे Lore उर्जा किसे कहते हैं और उर्जा कितने प्रतालकी होती है तो यह इसको चाहिए तो आपको नोट कर सकते हैं या फर वीडियो को सेव कर लिजेगा और जब एक्जाम आएगा तो आपसको उसमयाद देख सकते हैं तो यह हुमारा हुए बर्ग अब नैस्ट पर रहेगा हमारा है कि ऊधार कि क्या होती है और किसी भी काव करने की एक छॉमता होती है एमरड़ locked यदि हमाल कोई भी करना है किसी मन उसको उचाथ कर ना जाए उसके लिए उसको क्या चे runnersविती और उर्जा उसको कहां से मेलती है? खाना खाने से, यदि हम बात करें कोई ज है, और मसीन को चलाना है. जो उसको ओखっちゃ आने कहां से क्डेंगी यदि वो वो एलेक्टिकली रूपसे ज़ल लगी तोल वक entrance дорогal energy देते हैं और यदि वो mechanical रूपसे बद कर देए तो हम उसको mechanical energy देते हैं उर्जा क्या है ऊर्जा किसी निकायता वरभण है ठीके है उर्जा किसी की सि्टम का वरभण है जिसमें काल को परेने की चमता हुत्पन की जाती है ठीक है energy एलर्जी उर्जा तो तो क्या है उर्जा उर्जा किसी भी नेकाएगा नेकाइभी सिश्थान एक उर्जा इसी भी निकाल, निकाल नी सिस्टम निकाल का वर गुमर ठेड, कौनसा गुमर है, जो ठीज है जो किसी काल को करने की छम्दा रखता है, जी है, यह हो गया है, एलब जी, मतला हम क्या करेंगे, कोई भी कार करना है, तो हम एनर्जी का इस्तमाल करेंगे, उर्जा की गरना सीधे रूप पर नहीं की जा सकती, यदि हम एनर्जी को मिजर्मेंट करना चाहें, तो डायट हम एनर्जी को मिजर नहीं कर सकते हैं, यह एक आदिस रासी है यह क्या है इसके लिए पॉंट्टी है आदिस रासी है और इसको यदि उर्जा को मेजर पढ़ना है तो इसका जो मात्रक है वो है जूल तो उर्जा को हम कैसे ना मात्रे हैं जूल में तो यह होता है इसका जो यूनिट है वो हो गई है कि जून की है कि उजया का जूमात रखोंगे आप होगे आफका जून कि आप बात करते हैं कि उजया कितने प्रितार्टी होती है तो मैंली मतलब मुख रूप से एनर्जी तीन टार्टी होती है ठीक है कौन हो ज़िए कि एनर्जी कि टार्टी है कि नंबर प्रस्टे आपकी इसको कहते हैं इस्थेटिक इस्थेटिक पूर्जा जिसे आपके पोटेंसियल पुटेंसियल एनर्थी सिंगना जाती है आपकी कार्णेटिक एनर्जी और थर्ड़ा जाती है आपकी इनर्नल एनर्जी थी है मतलब इस पूजा जो उसकी की स्थेटिक के कार्ण सक्षबर्ण हो रही है इस सेक्टर आजाती है की गतिक शुजा जो तरह थैट आपकी आत्रिक हूजा जो इसके कि अंदर की तो संगत्चना के काड़ जो उत्पन हो रही तो आपकी आंट्रिक उजा तो इसमें से हम लोग जाने में सबसे पहले तो समझ गया है कि इससे तेंच उज्जा और गद्रिक उज्जा और यहां यहां का आंट्रिक टीश है तो सबसे पहले जानेंगे इस तेंच उज्जा क्या होती है जिसको कहते है पोटेंचिया एनरडी इस तेंच उज्जा मतलब जो कोई भी पिंड यह जी कहीं पर ब्राम वस्था में है ब्राम अवस्था में तो उसके अंदर कोई ऊचा तो एह रही तो वो ऊचा कहलाती ही जब कोई पज कोई पिंड इस्टाट कंडीशन में होता है इस तर अवस्था में होता है तो उसके अंदर फिर्फ न καते हैं जैसे इंद्युजरी में करें हुए तो यह क्या है आपना कर दdoor करना घ्र डूह vision तो यह गदिल उर्चा कहां से है इस ती गदिल उर्चा में आद्ड होगे टिक है तो इस ते किवारे में जा रही है जिसको एपक्सटिक हो एज़िद्ध नेज़ितक नेज़िए करें य quickly this द जो फिन आफ र Phillips किसी ग्राम पिंड के अंदर उपस्थ ठीट है या पर आप पैसे में अंदर एकटी या एकटर या पर उपस्थ पूर्जा इस्टेटिक एकटी कहलाती है जैसा कि डैर में बान है बान के अंदर पानी भर उद़ा है सांथ अवस्था में पानी तो पान के अंदर कोई या कोई पूर्जा है क्योंकि जब पानी ब्राइब ब्राम अवस्था में सांथ अवस्था में तो उसके अंदर जो उर्जोद बन हो रही वो है आपकी ब्राम अवस्था बानी उर्जा या पर इस्टेटिक एनरजी ठीक है क्योंकि जितनी भी कोई रुकी हुई बस्थमिया है मतब कोई भी बर्ग नहीं कर रही है तो उनके अंदर एक उर्जा ही उत्पन होती वो है इस्टेटिक उर्जा इस उर्जा को कैसे डिफाइंड करते हैं इसको डिफाइंड करने के लिए है MGH MGH यह है MGH का फॉर्णला है इस प्रेटिक एनरजी का जिसमें M G और H M क्या है आपका M कहलाता है द्रमान या मास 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 जी जी आगे आपका क्यों तो गुर्ट्ट्वा कास्वां बन चीख है प्रिस को देंग ग्राइशनल ड़ुको कि फोर्ज ग्राटियाशनल फोर्ज और एच क्या होगी एच होगी एच का उचाई सिस्टम की हाइड कि एच आई जी एच हाइड ठीक है कहां से सिस्टम चे तो यह एम जी है जो इसका जो फार्वुला आया है यह हो गया इस्टम की बात करें दिश्टम मातर होता है न्यूटन मीटर तो इससे गुज़ा प्रिंड के इस्टम आवस्था में उसके अंदर जो पूर्जा सन्नेह्थ होती है या एकटी रहती है उसे इस्टम कूर्जा कहते हैं जिसको M, G, H की द्वारा टेफ्यान किया जाता है, M, द्रब्मान, G, गृत्वाकर्षनवर्म, पर G है निकाय की हाइट, जिसका मात्रक होता है, न्यूटन, मीटर, अब जानेंगे, इस्टेक्टो हो गया, जब पिंड रुकी हुई या बस्था में था, आब आ गया, जब पि पिंड गतिमान अवस्था में है, तो उसके अंदर पर कोई है, कोई एनर्जी है, जिसको कहते है, एनर्जी, क्या है, किसी पिंड की, गतिमान अवस्था में, किसी पिंड की, गतिमान अवस्था में, में पोपस्थित, पूर्जा या एनर्जी, कानेटिक है, एनर्जी कहला अवस्था में है, तो जब गतिमान अवस्था में है, तो जो उर्जा है, पौन सी उर्जा है, कानेटिक उर्जा है, जिसको क्या आपका, गति, क्योंकि वो गते उर्जा के ही कारण वो पिंड कि इस्टर्टे का मतब चलती वी अवस्था में है तो इसका जो फार्गुला है वो आगया आपका के इसको टू था एंडी इसक्वार तीक है यह इसका मात रखो गया कि एन क्या है द्रमान बी है बेग और इसका जो मात रखो है वो है न्यूटन मीटर तो समझ गए इसका कारेक जिसको आपके गति उर्जा ठीक है इसी भी पिंड के अंदर उसके गतिमाल होने के कारण जो उसमें है वो कह जाती आपके गति उर्जा अब जो टीसरी उर्जा है वो कहलाती है एंटरन एनर्जी आंत्रिक उर्जा अंत्रिक उर्जा क्या है किसी निकाय की आर्विक सांचना एवं गति के के फंच शुरू इसके जो उसकी जो जो उर्जा नहट होती है उसके क्या है इस्ट्रेक्चर्चर इंदर जो उर्जा एक घ्टी है वो कहला कि आंत्रिक उर्जा इसे दिनोट किया गया है यूं से ती है, इंटर्णल, इंटर्णी, ती है, आल्ट्रिक, उर्जा, इसमें अतार्ण का जोसका इस्ट्रेक्चर है, जो मॉल्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट जिसमी क्या है निकाय की सिस्टम सिस्टम की आर्डिक समझना तद्धा अन्मों की की गती की है गती मैं निक उर्जा इंटर्ण एनर्जी कहलाती है मतलश में क्या है दो चीन यावे जिसका जो इस्ट्रेक्चर है इस्ट्रेक्चर के अंदर जो उजा इखटी है और जो उसके आंगों के बीच में जो गती हो रही है इन दोनों का जो सम है वोनी हमारा इंटर्ण एनर्जी कहलाता है जिसको हम यू यू द्वारा डिफाइन किया जाता है ठीक है जिसका जो फॉर्मुला आ जाता है वो अब करता है दी यू दी यू दी यू एम सीडी डी फीड आप क्या है एम क्या है यहां पर द्रमाल ठीक है जो सुर्वाद से चला आ रहा है वो आपकर द्रमाल एम मास सीडी और डी टी सीडी यहां पर है बिस्स्ट इस्थिर आइटन ठीक है और जो टी टी है वो है तापमान में परीवर्दन परीवर्दन ठीक है और इसका लोग अब यह क्या है यह आपका होगया आपका आंतिर उर्जा ठीक है और हान के लिए आपको कशीटर कर सकते हैं ऊश्मा ऊश्मा या बिद्धुत उर्जा को हम इसके नदर गार मेजर कर सकते हैं है है तो आप समय गे होंगे सबसे पहले हम लोगे बात की एक बार सम्दी की रिवाइज कर लेते हैं कार कार कर का मतलग हो गया कि किसी भी पेंड पर यदि बल लगाया जाता है बल की सामय बिस्थापन होता है तो बल और विस्थापल का जो गुड़नखाल होता है वो कहलाता है काल है जिसको न्यूटन मीटर से मतलब जिसकी जो यूनिट है वो न्यूटन मीटर है सेगल आता है आपका पूर्जा पूर्जा क्या किसी भी काल को करने की छंबता जिसके जिस छंबता की काल हम कोई भी काल कर सकते और जू़को डिफाइन किया है तीन टाइप से इस्टेक एनर्जी कानेटिक एनर्जी एन्ट इन्टेक एनर्जी जहां पर पिंड इस्थरवस्था में है और उसके अंदर ऊजा एखटी है वो कहलाती है इस्टेक एनर्जी एम जी एच एम द्रन्मान जी गुरुता वाशनबल और एच होगे हाइट निकाय से उसकी हाइट जिसका मातर कुतर न्यूटन मीटर गुविधर रुपवभन ग्रिव अवस्था में तो उसके अंदर उर्टा एक घट्टि तो यह ति यही अर्ज़ें जलू जाती हैंड़ के तो एंदर टाल होगे होके से अवस्था में चल रहा हैं तो और diamant बनाए जा रही है इसलिए उसको कह दिया गदिज उर्जा को हाफ mb2 द्वारा दिखाइन किया जाता है तो आपका जो m है mb2 m द्रण्मान बी हो गया बेग तो आपका द्रण्मान इंटू बेग का दुगना यदि आप इंटू हाफ इससे आपका उर्जा आएगी और इसका भी मार्कट है वो न्यूटन मीटर इंटर्ण एनर्जी होती है मॉलिक्यूल की सनजना तथा उन मॉलिक्यूल की गती के अंदर जो उर्जे खटी है वो आपकी इंटर्ण एनर्जी कहरा दी है तो आसा गटें कि आप यह दो टॉपिक आसान और साल भासा में समझ गया होगे और यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो लाइक कीजिएगा सब्सक्राइब कीजिएगा और सेयर कीजिएगा और यदि आप पहले से सब्सक्राइब हैं तो लाइक और सेयर कीजिएगा तो मिलते हैं नेक वीडियो में तब तक लिए थैंक्यू धन्दमाद